जय भवानी। exam junction takstudy YouTube channel पे सभी का स्वागत है। चाहे वो ASO वाले हों, JE वाले हों, इस सब चीज़ों वीडियो को ध्यान से सुनिएगा। अगर ये नहीं करेंगे तो फिर रिजल्ट के बारे में सोचना इधर बंद कर दीजिएगा। तो चैनल को जितना हो सके सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड को शेयर कर दें ताकि सारे लोग एकजुट होकर अपनी बात को रखें। भी आगे बताया जाएगा क्या करना है। CTET का रिजल्ट का जैसा कि कल सुबह के टीचर्स में आपसे चर्चा की गई थी, वो रिजल्ट जो है आउट हो गया है, उसको भी देखते हैं। तीन तमाम तरह की बड़ी खबर को देखेंगे और चाहे वो कौन सा परिणाम आ रहा है, कौन सा नहीं आ रहा है, उसकी भी चर्चा की जाएगी इस वीडियो में। सबसे पहली खबर देखते हैं, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की तरफ से सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट जनवरी 2024 का जारी कर दिया गया। वेबसाइट है C B S E result dot N I C dot in पर जाके देख सकते हैं। रोल नंबर इंटर करना पड़ेगा, उसके बाद रिजल्ट जो है देखने को सामने मिल जाएगा। तो जितने भी लोग दिए हैं वो जाके रिजल्ट को देख सकते हैं, रिजल्ट जो है जारी कर दिया गया। अब बात कर लेते हैं यूपी ट्रिपल एस सी रिफॉर्म को लेकर के बार बार आप लोगों को बताया जा रहा है कि जितने लोग हैं, लेकिन किसी को समझ में अभी नहीं आ रहा। कमेंट सेक्शन छोड़िए, सब्सक्राइब, शेयर जो चीज़ें कर सकते हैं वो भी नहीं कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आप लोग संतुष्ट हैं। तो आयोग भी संतुष्ट है, आयोग अपने तरीके से कार्य करता रहेगा। फिर किसी को कहने का अवसर ये नहीं होगा कि मेरी नहीं सुन रहा, मेरी नहीं आयोग सुन रहा है, क्योंकि आयोग की कार्यप्रणाली जैसी रहेगी वो ऐसे करता रहेगा, उसमें किसी प्रकार कोई परिवर्तन नहीं है। अभी फिलहाल जो यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से सेकंड लिस्ट आनी थी वो JE की आनी है, ASO की आनी है। तो JE और ASO वाली ये चीज़ ध्यान दें, चाहे जहाँ भी हों, जितने भी लोग हों, सभी लोग एकजुट होकर मिल के जो है अपनी बात एक हफ्ते पहले, पंद्रह दिन पहले के भी वीडियो में बताया गया कि एक बार जो मिल के अपनी बात को रखें ताकि जो है वो रिजल्ट प्राथमिकता में आए, है ना। क्योंकि आयोग के पास बहुत सारे काम है, तो आयोग जो है प्राथमिकता में जो रिजल्ट होगा उसी को जारी कर देगा। अब जैसे वीडियो का रिजल्ट है, शासन स्तर से वो है कि उसको जारी करना है, उसको लेकर के फिर आगे प्रोसेस उसको कुछ करनी नहीं, वो फाइनल हो जाएगा। उसके बाद जो एक रिजल्ट और जारी हो जाएगा। अब बचा क्या है, JE वालों का है और ASO वालों का, और फिर एक रिजल्ट कंबाइंड टेक्निकल वालों का। तो अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि जो कंबाइंड टेक वाले हैं इन लोगों को तो थोड़ा सा और इंतज़ार जो है अब करना पड़ेगा, क्योंकि इसके संदर्भ में आयोग जो है टाइम लगेगा आयोग से रिजल्ट जारी करने के लिए। तो अगर ये भी प्रतियोगी यानी कि तीनों JE और ASO और कंबाइंड वाले, ये सारे लोग अगर मिल के जो है अपनी बात को रखेंगे सचिव सर से, तो हो सकता है कि आयोग तेज़ी दिखाए। क्योंकि जब भी मिलने जाएंगे दस पंद्रह लोग, दो चार लोग, एक हफ्ते सात लोग, आठ लोग एक हफ्ते दस दिन में, तो उससे कोई प्रभाव पड़ता नहीं है, क्योंकि उतने लोगों को डिमांड नहीं है परीक्षा को रिजल्ट को जारी करने के लिए। जैसे लेखपाल को लेकर के रिजल्ट के लिए अपनी बात रख रहे थे। तो ये चीज़ें ध्यान दीजिएगा। वीडियो इसीलिए बना के बताई दी जा रही है कि अगर ये चीज़ें करेंगे तो परिणाम देखने को जल्दी मिल सकता है सेकंड लिस्ट, क्योंकि इसके बाद ही आगे के प्रोसेस भी तेज़ी से होगा। चुनाव आचार संहिता किसी भी वक्त लगेगी मार्च में, उसके बारे में पहले आपको बता दिया जाएगा, और उसके बाद फिर मई तक जो है चुनाव की प्रक्रिया होगी, फिर जून जुलाई, फिर एक लंबा प्रोसेस खींच जाएगा, ये सभी को पता है। तो जितने भी प्रतियोगी छात्र इस वीडियो को सुन रहे हैं, सबसे पहले वो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दें। और शेयर करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जितने भी शेयर करेंगे उतने लोग आपके साथ जुटेंगे। तो यूपी ट्रिपल एस सी रिफॉर्म को भी लेकर के जो है तभी काम बनेगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ वीडियो देख लेंगे, उस चीज़ पे जब रिएक्ट नहीं करेंगे, अपना कमेंट सेक्शन के माध्यम से अपनी बात नहीं रखेंगे, तो फिर कौन आपकी बात को उठाएगा, कौन किसी की बात को सुनता ही भी है, है ना। तो इसलिए जितने भी प्रतियोगी छात्र हैं कम से कम ये चीज़ें कर लें ताकि जितने आसपास के लोग हैं इकट्ठा होकर अपनी बात को सावधानी पूर्वक समझदारी पूर्वक रखेंगे तो सचिव सर हो सकता है कि उस काम को तेज़ी के साथ जो है निपटारा करके परिणाम जो है सेकंड लिस्ट का और परिणाम जो है जारी कर दे। तो अभी फ़िलहाल की यही अपडेट है, क्योंकि यूपी में काफ़ी वर्क है और कामों में जो है कौन आगे कौन पीछे, जिसमें कम काम होगा वो जल्दी हो जाएगा, अदरवाइज डिले होता रहेगा। तो ये कुछ बातें थी बड़ी खबर में exam junction tak study YouTube channel. इसके साथ इस वीडियो को यहीं पे करते हैं साथ फिर मिलते हैं अगले बिग अपडेट वीडियो के साथ, जो कि प्रतियोगी छात्रों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी। खबरें छोटी हों या बड़ी हों, हर एक कदम पे exam junction tak study YouTube channel प्रतियोगी छात्रों के साथ खड़ा मिलेगा।